So hello dear students of S P S. So आज हम डिस्कस करने वाले हैं class six N C E R T English का चैप्टर नंबर थ्री, जिसका नाम है Taro's reward. इस चैप्टर को मैं एक्सप्लेन करूंगा। इससे पहले कि मैं चैप्टर को स्टार्ट करूं, मैं आपको बता दूं कि आपके पास पेंसिल जो है होनी चाहिए आपके हैंड में, ताकि जितनी भी चीज़ें मैं यहाँ पर बताता जाऊँगा, मतलब कोई बीच में वर्ड मीनिंग आता है या कोई three form of the verb आती है, तो उसको आपने नोट करते जाना है और बाद में आप उसको अपनी नोटबुक के ऊपर राइट करेंगे। सो let's start. तो हमारे चैप्टर का नाम क्या है? हमारे चैप्टर का नाम, आज का चैप्टर जो हमारा है उसका नाम है Taro's reward, मतलब टारो का रिवॉर्ड। अब ये टारो क्या है? टारो एक आदमी का नाम है, ठीक है। और नेक्स्ट हमारे पास है रिवॉर्ड, ठीक है। रिवॉर्ड का मतलब क्या होता है? रिवॉर्ड का मतलब होता है पारितोषिक, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है? पारितोषिक, पारितोषिक, ठीक है। या आप इसको ऐसे कह सकते हो इनाम, ठीक है, इनाम, सॉरी ये मैंने गलत लिखी है, इनाम कर दो इसको, इनाम, ठीक है, पारितोषिक या इनाम, ठीक है। अब देखो, इससे पहले कि हम चैप्टर को स्टार्ट करें, मैं आपको जो जो वर्ड आते जाएंगे मैं आपको बताता जाऊंगा, ठीक है। अब फर्स्ट वर्ड हमारे पास आया, देखो चैप्टर में ही, चैप्टर में आया हमारे पास रिवॉर्ड। अब आपने एक वर्ड इसकी तरह मिलता जुलता सुना होगा, अवार्ड। एक अवार्ड होता है, एक रिवॉर्ड होता है, ठीक है। इसमें क्या अंतर है? अब आपको साउंड में दोनों ये थोड़े थोड़ा सेम लग रहे होंगे, ठीक है, और इनका यूज़ भी हम कई बार कॉमनली कर लेते हैं एक दूसरे के लिए, अवार्ड और रिवॉर्ड। अवार्ड और रिवॉर्ड का मतलब, दोनों का मतलब इनाम है, लेकिन इनमें थोड़ा सा डिफरेंस है, थोड़ा सा नहीं बहुत ज़्यादा डिफरेंस है इसमें, ठीक है। क्या मतलब है एक अवार्ड और रिवॉर्ड में क्या अंतर होता है? अवार्ड, अवार्ड का मतलब आपको पता है इनाम होता है, ठीक है। अगर किसी पब्लिक के सामने, ठीक है, बहुत सारे लोग बैठे हुए हैं वहाँ पर, मान लो उनके सबके सामने अगर आपको कोई इनाम देता है, ठीक है, आपको कोई ट्रॉफी मिलती है या कोई दूसरा आपको इनाम दिया जाता है, तो उसको हम कहते हैं अवार्ड। अवार्ड मतलब जो बहुत सारे लोगों के सामने आपको मिलता है। रिवॉर्ड का मतलब होता है, रिवॉर्ड के लिए ज़रूरी नहीं कि आपको पब्लिक के सामने जो है किसी चीज़ के लिए आपको ट्रॉफी मिले या कोई दूसरा आपको इनाम मिले, ठीक है। रिवॉर्ड का मतलब होता है आपको जो है आ, मतलब आपको इनाम मिला, लेकिन ज़रूरी नहीं कि वो पब्लिक के अंदर ही मिले, ठीक है, वो आपको कहीं पर भी मिल सकता है, ठीक है। और दूसरा इसमें मेजर दो डिफरेंस है अवार्ड और रिवॉर्ड में। दूसरा ये कि अवार्ड का मतलब है, अवार्ड आपको जो है, अवार्ड जो है आपको फिजिकली मिलता है। फिजिकली मतलब जैसे मान लो आपको कोई ट्रॉफी मिल गई, ठीक है, आपको जैसे कोई कोई दूसरी चीज़ आपको इनाम में मिल गई, ठीक है। आप क्लास में फर्स्ट आए तो आपको क्लास के टीचर ने आपको सभी पूरी की पूरी क्लास के सामने आपको कोई इनाम आपको दिया, ठीक है, उनको हम क्या, उसको हम क्या कहेंगे, उसको हम कहेंगे अवार्ड। जबकि रिवॉर्ड का मतलब होता है, ठीक है, अब मान लो आपकी क्लास के साथ, आपकी क्लास में दो बच्चे हैं, आपकी क्लास में बहुत सारे बच्चे हैं, ठीक है, ठीक है, और आपकी क्लास में एक रूल बना हुआ था कि जो फर्स्ट आएगा उसको मिलेगा, उसको जो है एक ट्रॉफी मिलेगी, ठीक है। अगर मान लो अब दो बच्चे थे जिनमें कंपटीशन काफ़ी हद तक काफ़ी ज़्यादा हुआ उन दोनों में कंपटीशन, ठीक है, तो मान लो ये दो बच्चे थे, ये दो बच्चे थे, ठीक है, एक बच्चा ये था, एक बच्चा ये था, ठीक है, पूरी क्लास में से ये दो बच्चे थे, इसके टू मार्क्स कम आए, ठीक है। तो रूल क्या था, रूल ये था कि जो फर्स्ट बच्चा है उसको प्राइज़ मिलेगा, उसको ट्रॉफी मिलेगी, ठीक है। तो इस बच्चे को जो ट्रॉफी मिली वो है अवार्ड, ठीक है, अवार्ड हमें फिजिकली मिलता है। अब देखो जो टीचर था उसने सोचा इस दूसरे बच्चे का दिल कहीं बैठ ना जाए, ठीक है, तो ये क्या करेगा, इस दूसरे बच्चे की काफ़ी ज़्यादा प्रेज करेगा, ये कहेगा कि इसने भी काफ़ी अच्छा किया, ठीक है, बस थोड़े थोड़े मार्क्स से ये पहला बच्चा रहे, पहले बच्चे ने थोड़ा सा अच्छा किया तो इसकी वजह से इसको ट्रॉफी मिली, दूसरे बच्चे ने भी काफ़ी अच्छा एफर्ट किया था, ठीक है। तो ये जो इस दूसरे बच्चे को जो मिल रहा है, इसको हालांकि ट्रॉफी नहीं मिली, ठीक है, इसको अवार्ड नहीं मिला, इसको हालांकि कॉम्प्लीमेंट्स इसको भी मिल रहे हैं, मतलब इसको भी, इसकी भी प्रशंसा की जा रही है, ठीक है। तो इसको जो मिल रहा है वो है रिवॉर्ड, ठीक है। रिवॉर्ड ज़रूरी नहीं है कि हमें जो है फिजिकली मिले, ठीक है, ये किसी भी तरीके से हमें मिल सकता है, जैसे यहाँ पर मैंने एग्जाम्पल में आपको बताया, ठीक है। तो ये है रिवॉर्ड और अवार्ड में अंतर। I hope कि आपको इसका पता लग गया होगा कि अवार्ड क्या होता है एंड रिवॉर्ड क्या होता है, ठीक है। नेक्स्ट हम चलते हैं, देखो अब हम चलते हैं चैप्टर की तरफ अपने, ठीक है। तो यहाँ पर देखो क्या है, a young wood cutter named Taro lived with his mother and father on a lonely hill side, ठीक है। एक अकेले से हिल साइड में कौन था, टारो और उसके जो मदर और फादर थे, ओल्ड मदर और फादर रहते थे, अकेले में रहते थे, ठीक है। अब वुड कटर, वुड कटर का मतलब क्या होता है, वुड कटर का मतलब होता है जो लकड़ी काटता है। देखो जो लकड़ी काटने वाले होते हैं, जिनका ऑक्यूपेशन ही लकड़ी काटना होता है, उनको हम क्या कहते थे, वुड कटर, ठीक है। वो कहाँ पर रहते थे, अकेले में रहते थे, कहाँ पर रहते थे, अच्छा वो अभी हिल साइड में कहा गया है, ठीक है, लोनली हिल साइड मतलब एक अकेले से हिल साइड में वो रहते थे, ठीक है। All day long he chopped wood in the forest, मतलब हर प्रत्येक दिन जो ऑल डे मतलब पूरा का पूरा दिन जो है वो लकड़ियों को चॉप करने में ही बिताता था। अब देखो चॉप, चॉप करना क्या होता है, यहाँ पर देखो लिखा है चॉप, ठीक है। What does chop mean, तो चॉप का मतलब यहाँ पर दिखा है आपको, देखो cut pieces, cut into pieces, मतलब किसी भी चीज़ को पीसीज में कन्वर्ट कर देना, मतलब उसको पीस के अंदर कन्वर्ट कर देना, बहुत सारे उसके टुकड़े टुकड़े कर देना, उसको हम क्या कहते थे, चॉप करना, ठीक है। उसको हम क्या कहेंगे, चॉप, ठीक है। चॉप का मतलब यहाँ पर देखो, यहाँ से आप लिख लो कट इनटू पीसेस, मतलब किसी भी चीज़ को टुकड़े टुकड़े कर देना, उसको हम कहते हैं चॉप कर देना, ठीक है। चॉप, चॉप्ड, चॉप्ड, ठीक है। नेक्स्ट देखो हमारे पास क्या है, though he worked very hard he earned very little money. अब यहाँ पर देखो, though he worked very hard, यद्यपि वो बहुत ज़्यादा मेहनत करता था, ठीक है, he earned very little money, फिर भी उसको जो है बहुत ही कम मनी जो है अर्न कर पाता था, ठीक है। अब देखो यहाँ पर अर्न, अर्न का मतलब क्या होता है, ई ए आर एन, इसको लिख लो आप। अर्न का मतलब होता है प्राप्त करना, अर्न का मतलब क्या है, अर्न का मतलब होता है प्राप्त करना, ठीक है। अर्न का मतलब प्राप्त करना, अर्न, अर्न, अर्नड, ठीक है। ये अर्न एक्चुअल वर्ड है अर्न, ठीक है। अर्न से ही क्या मेरा है, earn, earned, E A R N E D, earned, ठीक है। तीसरा भी earned, E A R N E D, earned मतलब प्राप्त किया, अर्न मतलब प्राप्त करना, अर्न मतलब प्राप्त किया, ठीक है। तो नेक्स्ट देखो, this made him sad for he was a thoughtful son and wanted to give his old parents everything they needed, ठीक है। अब यहाँ पर देखो टारो जो था वो एक वुड कटर था, वो पूरे दिन जो है मेहनत करता रहता था, मतलब लकड़ियाँ काटता था, लेकिन फिर भी उसको जो है काफ़ी कम पैसे जो है मिल पाते थे, ठीक है। इसकी वजह से क्या था, क्योंकि उसको बहुत कम पैसे मिल पाते थे, तो इसकी वजह से क्या था, इसकी वजह से वो काफ़ी दुखी रहता था, ठीक है। For he was a thoughtful son and wanted to will, क्योंकि वो क्या वो क्या करता, वो क्या चाहता था, for he was a thoughtful son and he wanted to give his old parents everything needed. वो अपने ओल्ड पेरेंट्स को वो सब कुछ देना चाहता था जिनकी उनको ज़रूरत थी, ठीक है। वो चाहता था कि वो अपने पेरेंट्स के लिए कुछ ना कुछ कर, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा करे, जिस चीज़ की मेरे पेरेंट्स को ज़रूरत है मैं उसको प्राप्त कर सकूँ, ये चाहता था टारो, ठीक है। एवरीथिंग they needed, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्या है, one evening when Taro and his parents were sitting in a corner of their hut, hut होती है मतलब झोंपड़ी, जो छोटी सी झोंपड़ी होती है उसको कहते हैं हट, ठीक है। हट को लिख लो झोंपड़ी, यहाँ पर देखो हट दिया है, यहाँ पर हट को आपको करना है झोंपड़ी, ठीक है। One evening when Taro and his parents were sitting in a corner of his hut, a strong wind began to blow, ठीक है। एक दिन क्या था, टारो और उसके पेरेंट्स जब अपने हट के कॉर्नर में बैठे हुए थे तभी क्या हुआ, a strong wind began to blow, मतलब उसी वक्त जो है एक स्ट्रॉन्ग विंड वहाँ से ब्लो हुई, ठीक है, मतलब वहाँ से एक बहुत ही तेज़ हवा जो है वहाँ से चली, ठीक है। ब्लो का मतलब होता है बहना, ठीक है, बहना, ठीक है, या प्रवाहित होना, प्रवाहित होना, ठीक है, बहना। अब बहना यहाँ पर देखो जो ब्लो है उसका मतलब है बहना, लेकिन यहाँ पर पानी का बहना नहीं है। जैसे आपने देखा वो विंड, विंड को क्या हम कहते हैं, विंड ब्लो कर रही है, ठीक है। इसका आप three form of the verb लिख लो, blow, B L O W blow, blew, B L E W blew, blown, B L O W N blown, blow blew blown, ठीक है। इसकी third form, three form of the verb लिख लो, ब्लो ब्लू ब्लाउन। ब्लो का मतलब बहना, ए, ब्लो का मतलब, ब्लो का मतलब बहना, लेकिन पानी के लिए इसका यूज़ नहीं करेंगे। इसका यूज़ कहाँ करेंगे, जैसे जो जहाँ पर देखो विंड, विंड ब्लो कर रही है मतलब हवा बह रही है, ठीक है। नेक्स्ट देखो, it whistle through the cracks of the hut and everyone felt very cold. अब यहाँ पर देखो क्या है इसमें दिया हुआ, it whistle through the cracks. अब देखो जो उनकी हट थी ना, वो वहाँ से मतलब उसकी जो क्रैक्स थी, मतलब उसकी जो दरारें थी, वहाँ से वो आवाज़ करते हुए क्या हुई वो हवा of the hut and everyone felt very cold. अब देखो बहुत तेज़ी से वो क्या हुआ, विंड ब्लो हुई वहाँ से, और जो उनकी हट, जो उनकी झोंपड़ी थी, उसकी जो छोटी छोटी दरारें थी, वहाँ से आवाज़ करते हुए वो हवा क्या हुई, अंदर आ रही है। And everyone felt very cold, और सारे के सारे क्या उन्होंने क्या महसूस किया, बहुत ज़्यादा ठंड उन्होंने महसूस की, ठीक है, फेल्ट वेरी कोल्ड। अब देखो यहाँ पर फील, फील का मतलब होता है महसूस करना, लिख लो इसको, फील का मतलब क्या है, महसूस करना। और इसकी three form of the verb हम लिखेंगे, free, feel, felt, Felt, feel, felt, felt. Feel मतलब महसूस करना, फेल्ट मतलब महसूस किया, फेल्ट मतलब महसूस किया, ठीक है, second and third form. Next, suddenly Taro's father said, I wish I had a cup of sake, it would warm me and do my old heart good. अब यहाँ पर देखो क्या है, सडनली, सडनली का मतलब होता है अचानक, इसको लिख लो अचानक, सडनली मीन्स अचानक, ठीक है। सडनली टारोज फादर सैड, एकदम से जो है टारो के फादर ने क्या कहा, अचानक से टारो के फादर ने क्या कहा, I wish I had a cup of tea, काश मेरे पास जो है एक टी नहीं, sorry, a cup of sake, काश मेरे पास एक सेक का कप होता। अब सेक देखो ये क्या है, सेक एक जो है एक ड्रिंक है, ड्रिंक का नाम है सेक, ठीक है, एक बहुत ही स्वीट ड्रिंक है जिसका नाम क्या है, सेक है, ठीक है। He would warm me, sorry, it would warm me and do my old heart good. वो उसके फादर क्या विश कर रहे हैं, उसके फादर ये विश कर रहे हैं कि काश मेरे पास एक सेक का कप होता तो क्या होता, it would warm मी, ये मुझे गर्म करता, ठीक है, and do my old heart good, और मेरे ठंडे हृदय को, and would my and do my old heart good, ठीक है, मुझे जो है काफ़ी अच्छा महसूस होता फिर, ठीक है। नेक्स्ट देखो क्या है, this made Taro's sadder than ever, ठीक है, इसने जो है टारो को और ज़्यादा सैड कर दिया, इतना सैड कि जितना पहले कभी नहीं हुआ था वो, ठीक है। For the heart warming drink, for the heart warming drink called sake was very expensive. ये जो उसके फादर जो विश कर रहे थे ना कि काश उनके पास जो है सेक, सेक का एक कप आ जाता, ठीक है, ये काफ़ी एक्सपेंसिव थी, ठीक है, कैसी थी वो, एक्सपेंसिव थी। अब आपको पता है कि टारो तो एक गरीब लकड़हारा था, मतलब लकड़ी काट के अपना गुजारा करता था, ठीक है। अब उसके फादर ये चाह रहे हैं कि उसको जो है सेक का एक कप मिले, और सेक कैसा है, एक्सपेंसिव है। एक्सपेंसिव का मतलब होता है महँगा, इसको लिख लो महँगा, ठीक है, सेक का मतलब क्या होता है, महँगा, ठीक है। How do I earn more money, मैं कैसे जो है और ज़्यादा मनी कमा सकता हूँ, ही आस्क्ड हिमसेल्फ, उसने अपने आप से ये क्वेश्चन पूछा, ठीक है। How do I get a little sake for my poor old father, मैं कैसे जो है अपने ओल्ड पुअर फादर के लिए सेक का कप ला सकता हूँ। He decided to work harder than before, वो ये डिसाइड करता है कि वो जो है पहले से भी ज़्यादा मेहनत करेगा अब, हालाँकि वो पहले भी काफ़ी ज़्यादा मेहनत करता था, आपको पता है, ठीक है, क्योंकि वो पूरा का पूरा दिन जो है लकड़ी काटने में बिताता था। अब इसने वो अब इसने सोचा कि मुझे जो है और ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, जितनी मेहनत मैं पहले करता था उससे भी ज़्यादा अब मुझे मेहनत करनी पड़ेगी, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, next morning Taro jumped out of the bed earlier than usual and made his way to the forest. अब देखो अगले दिन क्या हुआ, अगले दिन देखो क्या होगा। Next morning Taro jumped out of the bed, वो अपने बेड से जो है जंप करते उठा, earlier than usual and made his way to forest. वो जो है टारो जो है सुबह सुबह क्या हुआ, Taro jumped out of the earlier, jumped out of bed earlier than usual and made his way to the forest. वो जल्दी सुबह उठा और जंगल की ओर चला गया वो, ठीक है। He chopped and cut, chopped and cut as the sun climbed, ठीक है, वो लकड़ियों को काटता गया काटता गया, मतलब उनके टुकड़े करता गया करता गया, ठीक है, एज द सन क्लाइम्ड, जैसे जैसे जब तक कि सूरज ना आ गया, ठीक है, सूरज ना आ गया मतलब सूरज पहले वो, वो काफ़ी मतलब सुबह काफ़ी जल्दी चला गया था वो, ठीक है। कब तक वो लकड़ियाँ काट रहा था, जब तक कि सूरज मतलब उग नहीं आया, ठीक है। Next, and soon he was so warm that he had to take off his jacket.
जल्दी ही वो इतनी ज़्यादा गर्मी उसके अंदर पड़ गई, मतलब लकड़ी काटते काटते उसको काफ़ी ज़्यादा गर्मी फील हो रही है, ठीक है। उसको इतनी ज़्यादा गर्मी फील हुई कि अब उसको अपनी जैकेट भी उतारनी पड़ रही है, ठीक है। His mouth was dry, उसका माउथ जो है बिल्कुल ड्राई हो चुका, काफ़ी सूख चुका, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा मेहनत की उसने, काफ़ी ज़्यादा कब से वो लकड़ियाँ काट रहा था, ठीक है। And his face was wet with sweat, अब देखो उसका जो फेस है वो कैसा हो चुका था, वेट हो चुका था, ठीक है। वेट का मतलब होता है गीला, ठीक है, वेट का मतलब होता है गीला, लिख लो इसको, वेट मतलब गीला, ठीक है। वेट विद स्वेट, स्वेट का मतलब होता है पसीना, स्वेट का मतलब होता है पसीना, ठीक है। नोट करते जाना इन वर्ड को जितने भी मैं तब बता रहा हूँ, ठीक है। स्वेट का मतलब क्या है, पसीना, ठीक है। नेक्स्ट देखो, माई पुअर ओल्ड फादर, मेरे, मेरे पुअर ओल्ड फादर, ठीक है। ही थाउट, थाउट का मतलब सोचा, ये देखो कैसे बना है, थिंक, थिंक से बना ये, थिंक का मतलब सोचना, थाउट मतलब सोचा, थाउट मतलब सोचा, think thought, T H O U G H T thought, thought, T H O U G H T, think thought thought, ठीक है। तो इसको लिख लो आप, three form of the verb, think thought thought. Think का मतलब सोचना, थॉट मतलब सोचा, थॉट मतलब सोचा, ठीक है। He thought if only he was as warm as I, काश वो भी इतना गर्म हो पाते जितना कि मैं, ठीक है। वो अपने फादर के बारे में ही सोच रहा अभी तक, ठीक है। नेक्स्ट देखो, and with that he began to chop even faster, thinking of the extra money he must earn to buy the sake to warm the old man's bones. अब यहाँ पर देखो, वो अब, अब क्या करने लगा वो, अब ये जब उसको अपने फादर की जब उसको याद आ रही है तो वो क्या कर रहा है, जितनी फास्ट वो पहले लकड़ियाँ काट रहा था उससे भी ज़्यादा स्पीड उसने अपनी बढ़ा ली, मतलब अपनी स्पीड बढ़ा ली उसने, ठीक है। वो, वो क्या चाह रहा है, वो ये चाह रहा है कि वो किसी भी तरीके से जो है अपने फादर के लिए वो जो सेक है उसका जो है अरेंजमेंट कर सके, ठीक है। उसके लिए उसको ज़्यादा मनी चाहिए, ठीक है, तो इसके लिए उसको ज़्यादा काम भी करना पड़ रहा है, ठीक है। तो नेक्स्ट देखिए, extra money. Then suddenly Taro stopped chopping, तभी एकदम से टारो ने क्या कर लिया, चॉप करना बंद कर दिया। चॉप करना मतलब लकड़ियों को काटना उसने बंद कर दिया, ठीक है। उसे क्या हुआ, what was that sound he heard, ये कैसा साउंड था जो उसने सुना, ठीक है। Could it be, could it possibly be rushing water, क्या ये रशिंग वाटर है, रशिंग मतलब क्या ये बहता हुआ वाटर है। अब देखो वो जब लकड़ियाँ काट रहा था ना तो उसे एकदम से कुछ साउंड सुनाई दिया, ठीक है। तो एकदम से वो लकड़ियाँ काटना स्टॉप कर देता है और उसे यकीन नहीं हो रहा कि क्या जो ये आवाज़ मैं सुन रहा हूँ क्या ये वाटर की है, फ्लो करते हुए वाटर की आवाज़ है ये, ठीक है। अब ये अपने आप से क्वेश्चन कर रहा है वो, ठीक है। Taro could not remember ever seeing or hearing a rushing stream in that part of forest. He was thirsty. The axe dropped out of his hands and he ran in the direction of sound. अब यहाँ पर देखो क्या है, Taro could not remember ever seeing or hearing a rushing stream in that part of the forest. Taro ने कभी भी जो है ना तो कभी देखा था और ना ही सुना था किसी रशिंग स्ट्रीम के बारे में, मतलब किसी बहते हुए पानी के सोते के बारे में उसने नहीं सुना था। He was thirsty, वो कैसा था, थर्स्टी था। थर्स्टी का मतलब आपको पता है, थर्स्टी क्या होता है, प्यासा होता है, ठीक है। The axe dropped out of his hand, उसके हाथ में जो एक्स थी, एक्स का मतलब होता है कुल्हाड़ी, ठीक है। एक्स का मतलब क्या है, कुल्हाड़ी, ठीक है। एक्स का मतलब क्या है, कुल्हाड़ी। The axe dropped out of his hand and his ran in the direction of the sound. तभी जो है उसके हाथ से जो वो उसके पास जो एक्स थी वो नीचे गिर गई, ठीक है, और वो कहाँ क्या किस ओर दौड़ पड़ता है, जिस ओर से वो साउंड आ रहा था तो उस ओर जो है वो दौड़ पड़ता है, ठीक है। यहाँ पर देखो एक वर्ड आपके पास आ रहा है रेन, ठीक है, ये किससे बना है, रन से, रन रेन रन, ध्यान से देना इसको, ये अलग है थोड़ा, run ran run, second form R A N, third form भी आर यू एन, पहली वाली की तरह ही, ठीक है। तो इसको नोट कर लो आप। रन का मतलब तो आपको पता है क्या होता है, ठीक है, रन का मतलब दौड़ना, ठीक है। Taro saw a beautiful little way rainfall, sorry waterfall, Taro saw a beautiful little waterfall hidden behind a rock. Taro ने क्या देखा, एक ब्यूटीफुल वाटरफॉल देखा, मतलब एक छोटा सा झरना देखा उसने, ठीक है, हिडन बिहाइंड अ रॉक, जो कि कहाँ छुपा हुआ था, मतलब रॉक के पीछे था वो, ठीक है। हिडन का मतलब ऐसे होता है छुपा हुआ, ठीक है, हिडन का मतलब क्या होता है, छुपा हुआ, इसको आप लिख लो, hidden means, hidden mean, hidden means छुपा हुआ, ठीक है। Behind a rock, kneeling at a place where the water flowed quietly, he cupped a little in his hand and put it to his lips. अब यहाँ पर देखो, जैसे ही वहाँ पर पहुंचा ना वो, तो उसने क्या किया, अपने हाथ में छोटा सा एक कप बनाया। कप बनाया मतलब आप भी देखो, जब आप किसी टैप के नीचे पानी को पीते हो तो आप क्या करते हो, अपने हाथ से एक छोटा सा कप बना देते हो, ठीक है। तो उसी तरह से he cupped a little in his hands and and put it to his lips, और वो अपने होंठों तक ले गया उसको, मतलब उस जो वहाँ पर पानी बह रहा था उसको अपने होंठों तक ले गया अपने हाथ से कप बना के, ठीक है। वॉज इट वाटर, क्या ये वाटर था, और वॉज इट सेक, या ये सेक थी, ठीक है। सेक का मतलब, सेक मैंने आपको, आपको कहा सेक क्या है, सेक एक स्वीट सा जो है ड्रिंक है, ठीक है, जिसको कि उसके फादर पीना चाहते थे, ठीक है। He tasted it again and again, उसने बार बार जो है उसको टेस्ट किया, ठीक है, किसने, टारो ने उसको टेस्ट किया। And always it was the delicious sake, ठीक है, और हर बार ये क्या था, एक डिलीशियस जो है सेक था, ठीक है, इंस्टेड ऑफ कोल्ड वाटर, ये कोल्ड वाटर नहीं था, ये क्या था, ये एक डिलीशियस सेक था, ठीक है। डिलीशियस का मतलब क्या है, वेरी टेस्टी, डिलीशियस का मतलब क्या होता है, बहुत स्वादिष्ट, या हम कह सकते हैं स्वादिष्ट। डिलीशियस क्या होता है, स्वादिष्ट, ठीक है, डिलीशियस क्या है, स्वादिष्ट, ठीक है। नेक्स्ट देखो, Taro quickly filled the pitcher he had with him and hurried home. Taro ने जल्दी से क्या किया, जब उसने देखा कि यार इस झरने से तो आ, क्या बह रहा है, सेक बह रहा है, ठीक है, तो उसने क्या किया, पहले तो उसको खुद भी पिया और उसके बाद उसके बाद जो पिक्चर था, वो पिक्चर क्या है, देखो पिक्चर एक पॉट होता है, ठीक है, पिक्चर क्या है, एक पॉट है, ठीक है, आप पॉट कर लो वहाँ पर, पिक्चर की जगह पॉट कर लो, ठीक है। तो उसने उसके बाद जो पॉट था उसने उसको भी भर लिया, ठीक है। The old man was delighted with the sake, hurried home. यहाँ देखो पहले कहाँ चला गया वो, Taro quickly filled the pitcher he had with him and hurried home, और उसके बाद कहाँ चला गया वो, घर की ओर चला गया, ठीक है। The old man was delighted with the sake, old man जो है काफ़ी डिलाइट, डिलाइट का मतलब होता है खुश होना, ठीक है, डिलाइट का मतलब क्या होता है, खुश होना, ठीक है। Was delighted with the sake, जब उसने देखा ओल्ड मैन ने सेक को देखा तो वो काफ़ी खुश हुआ, ठीक है। After आफ्टर ओल्ड मैन किसकी बात हो रही है? ओल्ड मैन मतलब जो टारो का जो फादर है, ठीक है, वो उसको काफ़ी अच्छा लगा जब उसने सेक देखा कि टारो ने सेक लाया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो इस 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 डायग्राम में आपको, इस पिक्चर में आपको बताया हुआ है कि इसको यहाँ पर देखो सेक का एक झरना मिल गया, ठीक है, एक छोटा सा सेक मिल गया। और ये जो इसके पास ये बर्तन है इसको कहते हैं पिक्चर, ठीक है, इसको कहा गया है यहाँ पर पिक्चर, ठीक है। नेक्स्ट देखो यहाँ पर नेक्स्ट क्या है, only one swallow of the liquid he he stopped shivering and did a little dance in the middle of the floor. अब यहाँ पर देखो जैसे ही उसके फादर ने जो सेक उसने लाया हुआ था टारो ने, उसकी एक ड्रॉप जैसे ही उसने स्वेलो की, स्वेलो का मतलब होता है निगलना, ठीक है, इसको कर लो, स्वेलो मतलब निगलना, ठीक है, निगलना, किसी चीज़ को निगल जाना उसको कहते हैं स्वेलो करना, ठीक है। एंड ही स्टॉप शिवरिंग, ठीक है, जैसे ही उसने एक ड्रॉप उसकी पी ली तो उसके बाद क्या हो गया, उसने शिवर करना स्टॉप कर दिया, ठीक है। शिवर का मतलब क्या होता है, शिवर का मतलब क्या होता है, शिवरिंग ही कर लो, शिवरिंग का मतलब है कांपना, कांपना कर लो इसको, कांपना, ठंड से कांपना उसको क्या कहते हैं, शिवर, शिवर करना, ठीक है। और जैसे ही वो एक उस ड्रॉप उसने पी तो उसके बाद उसका कांपना बंद हो गया और वो जो है डांस करने लगा मिडल ऑफ द फ्लोर जाके, ठीक है, जो फ्लोर था उसके मिडल में जाके उसके फादर जो है डांस करने लगे, ठीक है। That afternoon a neighbour stopped by stopped by for a visit. एक उसी आफ्टरनून क्या था, उसके एक नेबर पास हो रहे, पास पास से गुजर रहे थे, ठीक है। तो उन्होंने क्या किया, नेबर, नेबर का मतलब है पड़ोसी, नेबर का मतलब ये देखो पड़ोसी, वो जो है उनके घर में रुकते हैं, ठीक है। नेबर का मतलब क्या होता है, पड़ोसी, ठीक है, नेबर क्या है, पड़ोसी। Taro's father politely offered her a cup of the sake. अब जब देखो उनके घर से वो गुजर रहे थे तो उनके घर में वो बैठते हैं, ठीक है। तो उसके बाद क्या होता है, Taro father politely offered her a cup of sake. तो टारो के फादर क्या करते हैं, उनको जो है एक सेक का कप ऑफर करते हैं। अब देखो कोई मेहमान आता है तो उसको ऑफर किया जाता है कुछ ना कुछ, जैसे टी हो गया, कॉफ़ी हो गया। तो उसने क्या किया, टारो के फादर ने क्या क्या ऑफर की, उन्होंने सेक ऑफर की उसको, ठीक है, जो उनके घर में रुकी हुई थी, मतलब वहाँ से गुजर रही थी तो एक मिनट वहाँ पर बैठ गई थी वो, ठीक है। तो नेक्स्ट देखो, the lady drank it, the lady drank it greedily, ठीक है, and thanked the old man. जो लेडी थी उसने उसको ड्रिंक किया ग्रीडली, ठीक है, और उसके बाद क्या किया उसने उस ओल्ड मैन को जो है थैंक यू कहा, ठीक है। उसके बाद क्या किया उसने, ग्रीडली का मतलब है लालच से, लालच से, ठीक है, लालच से। नेक्स्ट हमारे पास दिया है देखो, thanked for the thanked the old man, उसने ओल्ड मैन को क्या किया, थैंक यू किया, ठीक है, मतलब थैंक्स किया उसको, ठीक है। उसके बाद देखो क्या हुआ, then Taro told her the story of the magic waterfall. उसके बाद जो टारो के फादर थे उन्होंने उसको जो है उसको स्टोरी टेल की, ठीक है, मतलब उसने बताया कि टारो को किस तरह से एक झरना मिला है जहाँ पर सेक जो है बहती रहती है, ठीक है। उसके बाद देखो क्या हुआ, thanking them for the delicious drink she left in a hurry. जैसे ही उसके बाद क्या किया, जैसे उसने सेक को पी लिया तो उसने उसको उनको थैंक यू किया। उसके बाद क्या हुआ, she left in a hurry, उसके बाद उनने वो जो है वहाँ से चली गई, ठीक है। उसके बाद देखो क्या हुआ, By night she had spread the story throughout the whole village. शाम होते होते क्या हो गया, वो जो वो जो लेडी उनके घर में आई थी उसने ये सारी की सारी बात जो है पूरे के पूरे गांव में फैला दी। मतलब टारो को एक झरना मिला है जहाँ पर जो है सेक जो है बहती रहती है, ठीक है। तो उसके बाद देखो क्या हुआ, That evening there was a long procession of visitors to the woodcutter's house. उसके बाद क्या हुआ, जैसे ही उन लोगों को पता लगा कि टारो को जो है एक ऐसे मैजिक फॉल के बारे में पता लगा है जहाँ पर सेक बहती है, तो बहुत सारे लोग जो है टारो के घर में विजिट करने लगे, ठीक है, उनके घर में आने लगे। Each man heard the story of the waterfall, सभी लोगों ने जो है वाटरफॉल की स्टोरी को सुना वहाँ पर, ठीक है। And took a sip of the sake, और वहाँ पर जो सेक थी जो टारो ने लाई हुई थी, ठीक है, उसको भी वहाँ पर उन्होंने टेक किया। In less than an hour the pitcher was empty, ठीक है, मतलब एक घंटे से भी कम समय में टारो ने जो पिक्चर अपना जो बर्तन उसने भर के लाया था सेक का वो ख़त्म हो गया, क्योंकि उतने सारे लोग जो है वहाँ पर आए उनके घर में, मतलब वो विजिट किए, ठीक है। नेक्स्ट देखो क्या है, next morning Taro started for work even earlier than the morning before. अब देखो टारो नेक्स्ट मॉर्निंग उसने क्या किया, टारो ने जितने जितने जल्दी वो पहले काम स्टार्ट करता था उससे भी ज़्यादा जल्दी जल्दी जो है सुबह वो उठता है, ठीक है, then the morning before, मतलब अब काफ़ी जल्दी जो है वो उठता है, ठीक है। Next morning Taro started for work even earlier than morning before. Next देखो, he carried with him the largest pitcher he owned. अब देखो वो अपने साथ सबसे बड़ा पिक्चर अपने साथ ले गया, जो उनके उसके पास सबसे बड़ा पिक्चर था वो उसके साथ अपने साथ ले गया उसको, ठीक है, जब वो काम पर जा रहा है, मतलब वुड काटने के लिए जा रहा है, क्योंकि उसको पता है कि जब शाम को वो लौटेगा तो पिक्चर में वो पिक्चर, उस पिक्चर के अंदर वो सेक को भर के लाएगा, ठीक है। तो पहले तो उसने छोटा सा पिक्चर ले गया था पहली बार वो, लेकिन अब दूसरी बार वो बड़ा पिक्चर लेके जाएगा, ठीक है, ताकि बहुत ज़्यादा बहुत सारी सेक वो लेके आ सके, ठीक है। When he reached it, लेकिन जब वो वहाँ पर पहुँचता है, कहाँ पर, जहाँ पर वो झरना था, देखो जहाँ पर सेक बह रही थी, ठीक है, he found to his great surprise all of his neighbours there. वो जो है सरप्राइज हो जाता है, ठीक है, जैसे ही वो वहाँ पर पहुँचता ना, जहाँ पर उसको वो वाटरफॉल मिला, वहाँ जहाँ पर उसको जो वो फॉल मिला था, देखो किसका, उस सेक का फॉल, तो वो एकदम से सरप्राइज हो जाता है। क्यों सरप्राइज हो जाता है? क्योंकि उसके जितने भी वो नेबर्स थे ना, नेबर्स मतलब उसके जो पड़ोसी थे, वो सारे के सारे उससे भी पहले वहाँ पर पहुँचे हुए थे, ठीक है। They were carrying pitcher, jars, buckets, anything they could find to hold the magic sake. अब देखो जितने भी वो वहाँ पर जितने भी उसके पड़ोसी थे वो सारे के सारे वहाँ पर बहुत बड़े बड़े बाल, बाल्टियाँ हो गई, पिक्चर हो गए, ठीक है, जार हो गए, जितने भी उनके पास बर्तन थे उनको लेके वो वहाँ पर पहले ही पहुँचे हुए थे, ठीक है। Then one villager knelt and held his mouth under the water to drink. अब उनमें से एक पड़ोसी ने क्या किया, उनमें से एक पड़ोसी ने वहाँ पर वाटरफॉल के पास गया, ठीक है, और उस वाटरफॉल में से उसने क्या किया, अपने माउथ को वो कहाँ ले गया, अंडर द वाटरफॉल ले गया, ठीक है, टू ड्रिंक, मतलब वहाँ पर वो टेस्ट करने लगा, उस वाटर को टेस्ट करने लगा, ठीक है। अब वो चेक कर रहे हैं कि क्या वो सच में पिक्चर है या कोई वाटर ही है वो, ठीक है। He drank, he drank again and again, वो जो है बार बार उसको पीता गया। एंड then shouted angrily, और बाद में उसने एंग्रीली उसने शाउट किया, एंग्रीली मतलब गुस्से से, ठीक है, एंग्रीली मतलब गुस्से से, एंग्रीली मतलब गुस्से से, ठीक है। शाउटेड, शाउट का मतलब होता है चिल्लाना, ठीक है। शाउट का मतलब क्या है? शाउट का मतलब है चिल्लाना। शाउट का मतलब क्या है? चिल्लाना, ठीक है। He drank again and again and then shouted angrily, और उसने बार बार उसको पिया और उसके बाद जो है एंग्रीली मतलब गुस्से से वो चिल्ला पड़ा, ठीक है। क्या चिल्ला पड़ा? वाटर, ठीक है, water, nothing but water. Others also tried but there was no sake, only cold water, ठीक है। अब यहाँ पर देखो, उनके जो, उसके जो पड़ोसी वहाँ पर गए हुए थे, उन्होंने जब उसको टेस्ट किया तो वहाँ पर सेक नहीं था, वो क्या था? वो तो वाटर था, ठीक है। नथिंग बट वाटर, अरे ये तो वाटर ही है। अदर्स ऑल्सो ट्राइड, अब उसके बाद पहले एक पड़ोसी ने स्टार्ट किया, पहले, पहले एक पड़ोसी ने ट्राई किया, उसके बाद दूसरे पड़ोसी ने भी ट्राई किया, तो उनको भी, उन्होंने भी पाया कि वो किसी तरह की कोई सेक नहीं थी, वहाँ पर वाटर ही था, ठीक है। What there was no sake, only cold water, वहाँ पर किसी भी तरह की कोई सेक नहीं थी, वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ ठंडा पानी था, ठीक है। उसके बाद क्या होता है देखो, यहाँ पर देखो, यहाँ पर टारो उनको यहाँ से देख रहा है, टारो उनको पत्थर के पीछे से देख रहा है, और यहाँ देखो कितने सारे लोग यहाँ पर पहुँचे हुए, ठीक है। तो यहाँ पर देखो बर्तन कितने सारे इन्होंने अपने साथ लाए हुए हैं, ठीक है। लेकिन वहाँ पर किसी भी तरह का कोई सेक नहीं था, वहाँ पर क्या था, वहाँ पर तो कोल्ड वाटर था, ठीक है। उसके बाद देखो क्या होता है, वी हैव बीन ट्रिक्ड, ठीक है, हमें जो है धोखा दिया गया है, ठीक है, आ, हमें जो है क्या हुआ है, आ, धोखा दिया गया है। यहाँ पर देखो दिया है ट्रिक, ट्रिक्ड का मतलब होता है डिसीव्ड, ठीक है, डिसीव का मतलब होता है छल या धोखा, ठीक है, डिसीव का मतलब क्या है, धोखा, धोखा देना, ठीक है, धोखा देना कर दो इसको, डिसीव मतलब धोखा देना। ट्रिक, ट्रिक का मतलब भी होता है धोखा, यहाँ तक कर लो इसको, ट्रिक, ट्रिक का मतलब है धोखा, ठीक है। Let us drown him in his in this waterfall. But Taro had been wise enough to slip behind a rock when he saw how things were going. He was nowhere to be found. अब यहाँ पर देखो, अब जैसे ही वो जो लोग हैं ना, उन्होंने जब पाया कि अरे यहाँ पर तो किसी भी तरह का कोई भी सेक नहीं है, यहाँ पर तो सारा का सारा कोल्ड वाटर है, तो उनको टारो के ऊपर का, काफ़ी गुस्सा है, ठीक है। वो ये कह रहे हैं कि टारो को यहाँ पर लेके आओ, इस वाटरफॉल के पास उसको लेके आओ। But Taro had been wise enough, लेकिन टारो जो है काफ़ी वाइज था। वाइज का मतलब होता है चालाक या बुद्धिमान, ठीक है, इसका मतलब क्या होता है, बुद्धिमान, ठीक है, वाइज का मतलब बुद्धिमान। लेकिन टारो इतना बुद्धिमान है, वो सब कुछ कहाँ से देख रहा है, रॉक के पीछे से देख रहा है, वो वहाँ पर नहीं गया उन लोगों के पास, वो उनको रॉक के पीछे से उनको देखता जा रहा है, ठीक है, कि मतलब क्या क्या वहाँ पर हो रहा है, ठीक है। नेक्स्ट देखो क्या है, muttering their anger and disappointment the villager left the place one by one. अब देखो मटरिंग, मटरिंग का मतलब होता है किसी चीज़ को अनक्लियरली बोलना, मतलब बड़बड़ाना, ठीक है। मटरिंग का मतलब आप कर लो बड़बड़ाना कर लो इसको, बड़बड़ाना, या किसी भी चीज़ को क्लियरली नहीं बोलना, ठीक है, उसको क्या कहते हैं हम, मटरिंग, ठीक है। Muttering their anger and disappointment, मतलब बड़बड़ाते हुए और अपने डिसअपॉइंटमेंट को शो करते हुए एक एक करके वो वहाँ से जाते गए। मतलब अब उन्होंने विलेजेस ने देखा यहाँ पर तो कुछ नहीं आता, सिर्फ वाटर है, तो एक एक करके वो वहाँ से जा रहे हैं गुस्से से, ठीक है। Taro came out from his hiding place. अब जैसे ही सभी लोग वहाँ से चले गए तो टारो क्या करता है, टारो केम आउट, टारो वहाँ से बाहर आता है, मतलब वो जो चट्टान के पीछे वो बैठा हुआ था, पत्थर के पीछे वो बैठा हुआ था, वहाँ से बाहर आता है, ठीक है, फ्रॉम हिज हाइडिंग प्लेस, ठीक है, जहाँ पर वो छुपा हुआ था, ठीक है। यहाँ पर देखो एक वर्ड आ रहा है कम, ये बना है कम से, कम केम कम, ठीक है, इसको नोट कर लो, come came come, come came come. From his hiding place was it true, he wondered, ठीक है। अब ये सोच रहा है यार ये कैसे हो सकता है, मैंने यहीं से तो सेक को लाया था, ठीक है। अब देखो क्या हो रहा है, वॉज इट ट्रू, क्या ये सच है, ही वॉन्डर्ड, वो जो है मतलब काफ़ी आश्चर्यचकित हो जाता है, ठीक है। Was the sake a dream, क्या ये सेक एक ड्रीम था। Once more he caught a little liquid in his mouth and put it to his lips. अब यहाँ पर देखो वो चेक करने के लिए क्या करता है, एक लिक्विड, अ लिटिल लिक्विड, थोड़ा सा लिक्विड वहाँ से लेता है और अपने लिप्स तक लाता है उसको, ठीक है। मतलब वो अब चेक कर रहा है कि क्या सच में ये कोल्ड वाटर है, मैंने तो पहले यहाँ से ही सेक लाई थी, ठीक है, पहले जब उसको सेक मिला था तो यहीं से लाई थी उसने, ठीक है। It was the same fine sake, लेकिन टारो जो है अभी फिर से आश्चर्यचकित हो जाता है, मतलब फिर से सरप्राइज होता है। क्यों होता है? Because it was the same fine sake, अरे ये तो फिर से वही सेक है, ठीक है। To the thoughtful son the magic waterfall gave the delicious sake. अब देखो जो थाटफुल सन था, ठीक है, उसके लिए जो मैजिक सेक था वो क्या करता था, गेव द डिलीशियस सेक। अब जो, जो मैजिक वाटरफॉल था ना वो सिर्फ और सिर्फ टारो को ही सेक देता था, बाकियों को सेक नहीं दी उसने। अब देखो सारे के सारे जो विलेजेस थे वो वहाँ पर गए थे, लेकिन उनको वो सेक नहीं मिला, उनको वाटर ही मिला। ये सेक किसके लिए थी सिर्फ, ये सेक सिर्फ और सिर्फ टारो के लिए थी, ठीक है, क्योंकि टारो कैसा था, टारो एक थाटफुल सन था, मतलब अपने पेरेंट्स की जो है, अ, पेरेंट्स की वो काफ़ी रिस्पेक्ट करता था, ठीक है, और उनके लिए काफ़ी कुछ कर रहा था, ठीक है। तो उसके लिए वो वाटरफॉल क्या करता था, उसके लिए सेक देता था, बाकियों के लिए नहीं दी उसने, ठीक है। To everyone else it gave only cold water, सभी को उसने क्या दिया, सभी को उसने सिर्फ और सिर्फ कोल्ड वाटर ही दी, ठीक है। अब यहाँ पर देखो एक गेब आ रहा है, ठीक है, ये बना है गिव से, इसका थ्री फॉर्म ऑफ the verb लिख लो, gave, gave, given, G I V E N, given. Gave मतलब दिया, गिव मतलब दिया, गेव और गिवन मतलब गेव, गिव मतलब देना, गेव या गिवन मतलब दिया, ठीक है। नेक्स्ट हम चलते हैं next, the story of Taro and his magic waterfall reach the emperor of Japan. ये जो टारो और उसके मैजिक वाटरफॉल की स्टोरी है वो जो है जापान के एम्परर के पास चली गई, ठीक है। अब देखो ये स्टोरी कहाँ की है, ये स्टोरी जो है जापान की है, ठीक है। जापान का जो एम्परर था, एम्परर का मतलब होता है सम्राट, ठीक है, एम्परर का मतलब क्या होता है, सम्राट।
एम्परर का क्या मतलब है? सम्राट, ठीक है। सम्राट क्या होता है? सम्राट का मतलब होता है एक बहुत बड़ा राजा, ठीक है। अब यहाँ पर देखो, एक होता है किंग, एक होता है किंग, एक होता है एम्परर। क्या किंग और एम्परर एक ही होते हैं? किंग और एम्परर एक ही नहीं होते हैं, ठीक है। किंग का मतलब होता है, मान लो एक छोटे से स्टेट का कोई हेड है, उसको हम कहते हैं किंग, ठीक है। पूरा अभी तो किंग नहीं होता, आपको पता है, ठीक है, आजकल किंग का ज़माना नहीं है, लेकिन फिर भी एक छोटे पुराने ज़माने में एक छोटा सा जो किंगडम होता था उसके ऊपर जो राज करता था उसको कहते थे किंग। जबकि जो एम्परर होता है, एम्परर बहुत बड़े एरिया के ऊपर राज करता है। मतलब अगर आप कहो कहो कि छोटे छोटे लोगों के ऊपर जो रूल करता है उसको कहते हैं किंग, और जो बहुत सारे किंग के ऊपर रूल करता है उसको कहते हैं एम्परर। मतलब एक एम्परर बहुत बड़ी चीज़ होती है, मतलब एम्परर के अंडर बहुत सारे किंग होते हैं, ठीक है। तो एम्परर तो मतलब जो किंग होते हैं वो तो छोटी मोटी चीज़ होती है उसके सामने, ठीक है। एम्परर सबसे बड़ा होता है, एम्परर मतलब एक बहुत बड़ा, मतलब सम्राट, सम्राट मतलब बहुत सारे राजा उसके अधीन है, ठीक है। He sent for the young woodcutter and rewarded him with twenty pieces of gold for having been so good and kind. अब देखो टारो को जो है इतना अच्छा, इतना अच्छा इंसान होने के लिए, मतलब इतना काइंड इंसान होने के लिए, जो वहाँ के जापान के जो एम्परर थे वो उसको ऑनर करते हैं, वो उसको रिवॉर्ड देते हैं। क्या रिवॉर्ड देते हैं? ट्वेंटी पीसेज ऑफ गोल्ड। उसको जो ट्वेंटी पीसेज ऑफ गोल्ड दिए जाते हैं for giving been so good and kind, इतना अच्छा होने के लिए उसको ये इनाम दिया जाता है, ठीक है। Then he named the most beautiful fountain in the city after Taro. इसलिए उस बाद में क्या किया, उस सम्राट ने अपनी उसकी सिटी के अंदर जो सबसे ब्यूटीफुल जो रेन, जो सबसे ब्यूटीफुल जो उसके सिटी के अंदर जो फाउंटेन था, फाउंटेन का मतलब होता है फवारा, जो आपने देखा होगा, ठीक है, गार्डन इत्यादि में लगे होते हैं, देखो जहाँ से पानी ऐसे ऊपर ऊपर को जाता है, ठीक है, तो उसका नाम जो है उन्होंने टारो के ऊपर रख दिया, ठीक है। This said the emperor was to encourage all children to honour and obey their parents, ठीक है। तो यहाँ से देखो, this said the emperor was to encourage all children to honour and obey their parents. तब से जो है वहाँ से जो है एम्परर ने भी वो कर दिया कि सभी को जो है क्या करना चाहिए, encourage encourage was to encourage all children to honour, सभी बच्चों को जो है क्या करना, एनकरेज करना किया कि सारे के सारे चिल्ड्रन को क्या करना चाहिए, honour and obey their parents, अपने पेरेंट्स को जो है ऑनर देना चाहिए और उनके, उनकी आज्ञा का जो है उनको पालन करना चाहिए, ठीक है। सो, ये था चैप्टर। उसके बाद हम आ जाएंगे क्वेश्चन आंसर्स के ऊपर। ये क्वेश्चन आंसर हम सेकंड वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। सो, ये था पूरा का पूरा चैप्टर। तो जितने भी इसके अंदर three form of the verbs आए और जितने भी इसके अंदर हमारे पास वर्ड मीनिंग आए तो आपने उनको नोट करना है अपनी नोटबुक के अंदर। सो नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स को। I hope कि आपने वीडियो को एंजॉय किया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।